क्या आपके बच्चों के स्कूल से भी अपार आईडी के लिए फोन आ रहा है? जी हाँ, आपने सही सुना, आधार आईडी नहीं, अपार आईडी। यह एक यूनिक आईडी कार्ड है जो भारत में सभी छात्रों को दिया जाएगा। यह आधार कार्ड की तरह one nation one student ID card का हिस्सा है। अपार आईडी का फुल फॉर्म है ऑटोमेटेड पर्मानेंट एकेडमिक अकाउंट रजिस्ट्री। यह नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत लाया गया है। इसमें प्री प्राइमरी से हायर एजुकेशन तक स्टूडेंट का पूरा एकेडमिक रिकॉर्ड दर्ज होगा, जो पूरे देश में मान्य होगा। इससे छात्रों को अपने डॉक्यूमेंट खो जाने का भी डर नहीं होगा, यानी इसके माध्यम से छात्रों के लिए ऐसा डिजिटल स्पेस क्रिएट होगा जहां उनके एकेडमिक से लेकर स्पोर्ट्स, ओलंपियाड जैसी हर छोटी बड़ी अचीवमेंट, सर्टिफिकेट, रिपोर्ट कार्ड या डॉक्यूमेंट की डिटेल्स स्टोर की जा सकेंगी और आप कभी भी कहीं भी इन डॉक्यूमेंट को ट्रैक कर सकेंगे। अगर किसी छात्र का स्कूल बदलना है या स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है तो उसे केवल अपार आईडी देनी होगी। अपार आईडी छात्रों के एकेडमिक बैंक क्रेडिट से लिंक कर दी जाएगी और उनकी लर्निंग जर्नी से जुड़ी सभी जरूरी चीजें आपको एक जगह पर मिल सकेंगी। अपार आईडी के माध्यम से सरकार को लिटरेसी रेट यानी कि साक्षरता दर और ड्रॉप आउट रेट जानने में भी मदद मिलेगी। साथ ही इसकी मदद से फर्जी एजुकेशनल सर्टिफिकेट बनने पर भी रोक लग सकेगी। मंत्रालय की ओर से इसकी प्रक्रिया शुरू करने के निर्देश दिए जा चुके हैं। राज्य सरकारों ने इसे लेकर स्कूलों से गुजारिश भी की है कि छात्रों की अपार आईडी बनाने के लिए पहले उनके पेरेंट्स से इजाजत लें। इसे बनवाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यह आईडी स्कूल की तरफ से ही बनाई जाएगी, लेकिन बनाने से पहले पेरेंट्स से केवल एक फॉर्म साइन करवाया जाएगा। तो अगर आपके पास कोई फोन आता है तो बिना डरे आप फॉर्म पर साइन कर सकते हैं और जल्द ही अपने बच्चे का अपार आईडी बनवा सकते हैं। अगर ये जानकारी आपके काम की है तो इस वीडियो को शेयर जरूर करें और किन विषयों पर आपको डिटेल जानकारी चाहिए हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइए।